हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Deepa's Kitchen Tadka में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ साउथ इंडियन स्टाइल में कद्दू की सब्जी। और ये जो साउथ इंडियन कद्दू की सब्जी है, इसकी टेस्ट बहुत ही अलग और यूनिक है। तो इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करें फ्रेंड्स, आपको बहुत पसंद आएगी। तो देर इस बात की, चलो फिर रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो हमें लेना है यहाँ पर कद्दू, और कद्दू का जो छिलका है वो हमें नहीं निकालना है। और अब इसे हम छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। और अब कद्दू को मैंने कट करके तैयार कर लिया है। और अब गैस पे मैंने रखा है पैन। पैन में हम डालेंगे तेल, और जब तेल गर्म हो जाती है तब हम इसमें डालेंगे राई, और राई जब क्रैकल हो जाती है तब इसमें हमें डालना है हींग और कढ़ी पत्ते। थोड़ी सी हम डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च। अब इसे हमें कुछ सेकंड पकाना है। उसके बाद हमें डालना है इसमें कद्दू। और अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम रखेंगे लो और दो मिनट के लिए इसे ढककर पकाएँगे हम। दो मिनट बाद हम सब्जी को चेक कर लेते हैं और अब इसमें डाल देते हैं हम मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डालेंगे स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच सौंफ पाउडर, आधी चम्मच आमचूर पाउडर। और अब हम सब्जी को चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर से इसे हम दो मिनट के लिए ढककर पकाएँगे और दो मिनट बाद हम सब्जी को चेक कर लेते हैं। और अब लास्ट में सब्जी में डालना है Desiccated coconut और इसे अच्छे से चला देंगे। आप देख सकते हो साउथ इंडियन स्टाइल में कद्दू की सब्जी बनकर हो गई है तैयार।